तो अभी मैं किसंगुमार अपनी इस वीडियो में आपका स्वाधत करता हूं तो अभी अमरे पास जो चेप्टर है इकोनोमिक्स का निमेरिकल पार्ट में नेक्स चेप्टर है मीजर अवसेंटरल टेंटेंशी का मीडियन एंड मोल मैंने कहा था मेंली जो अमरे पास से मीडियन मोल जिसमें से मीन आपका कंप्लीट हो चुका है अभी यह आपर जो बेस चलेगा वो मीडियन का चलेगा ओके वाद में डिस्कुस करेंगे मोड के ओपर ठीक है तो अभी हमरे पास मीडियन देखिए मेडियन ओके वैसे हमरे पास तीन शीरीज में निकाली मीडियन भी इंडिविज्चुस इरियज अ तो जैसे जैसे में आपको बताता हो वैसे ही आपको फोर्मुला की बारे में पता होनी चाहिए बिल्कुल अच्छी तरह से बताएंगे तो फिर्स्ट हमारे पास सिरीज कौन सी होती है इंडिवीज्वाली सिरीज तो इंडिवीज्वाल सिरीज को उनसी होती है यह आपको पता ही है जिसमें सिर्फ एकी सिरीज हो उसे कहता है इंडिवीज्वाल सिरीज और सिरीज को नाम होता है एकसाई ओके तो उसमें मेडियन कैसे निकालते है तो डिरेक्ट हमारे पास जो मेडियन है वो नहीं न पड़ता है इस एक साइट उडर में लिखना पड़ता है इस ओडर में असन डिंग मतलो बढ़ते गदा जैसे पहले सब से चोटी ट्राम आईगी फिर उससे बढ़ी ऐगी फिर उससे बढ़ी ऐगी पी ऐसे हमारे पास ठीक है तो तो यह इसको फोर्मूला होगा सबसे पहले इसको ascending order में लिखो, फिर median का formula लगाईगे, median का formula individual series में क्या होगा, and plus 1 upon 2th term, मैं completely इसको दिख देखता हूँ, lies in x i, ओके, तो यह हमार पास formula है, जो की completely खतम होगी, individual series में median का formula, दुबारा बता रहो, सलसे पहले एक series given होगी, उसे x i कहेंगे, उस x i को पहले हमें ascending order में लिखना है, small to large term, फिर उसके बाद median का formula अप्लाई करना है, small and plus 1 by 2.8 term, कई बार हमार पास books में होगा, किसी में दो तो formula बताता है, even के लिए और और के लिए दोनों के लिए सेम एकी formula बता रहो, इसी से दोनों question solo जाएंगे, even और और दोनों series के, second हमारे पास है discrete series, इसमें दो series होती है, एक एक एकसाई और दूसरी fi, fi से हम निकालते है, cf, cf यहने की cumulative frequency, cumulative frequency, यह 10th class में हमने की हुई है, और cumulative frequency किसे निकलती है, इस से, frequency से, ठीक है, तो median आपास इसमें कैसे निकालते हैं, median निकालने का इसमें एक formula होता है, median is equals to, ठीक है, capital N प्लस 1 upon 2th term, यहाँ पर small n था हैं, capital N, capital N का मतल़ा पता ही होगा, summation of fi, ठीक है, फिर जो term आईगी, यह term lies in xi, xi में होगी, मगर front of, cf, front मतलब k सामने, cf के सामने, जो xi है, उसमें हमार पास immediate lie करेगा, next question, next story, जो है continuously series, यह series important है, median की question आईगे अगर exam में, तो वो इसी series में से आते हैं, तो इसके लिए हमार पास 2 step होते हैं, step कितना होते हैं, 2, step number 1, पहले हमार पास median नहीं निकलता है, में टारे, पहले median term निकलती है, median term, median term का फोर्मॉला लगता है, n by 2 as a term, तो n by 2 as a term lies in cf, यह cf में lie करती हैं, इससे एक model class आजाती हैं, हमारी, model class, उसको हम model class भी कह सकते हैं, model group भी कह सकते हैं, ठीक है, अब यह model group आने के बाद, फिर second step लगाना है, median का जो फोर्मॉला होगा, median e equals to, वो होगा, l plus n by 2 minus cf upon f1 into h, यहाँ पर आप h भी लिख सकते हो, इसके opposite में i भी लिख सकते हो, i का meaning भी वही होता है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको f1 क्या होता है, यह होती है, frequency term, frequency term lies in model group, जो की model group में lie करेगी, यह model class कुछ भी कह लोगा, ठीक है, यह है, इसके बाद f1 के बाद हम ले लेते हैं, L, L हमारे पास होती है, lower limit, lower limit, इसके बाद होई lies in model group, h, h होता है difference between class integral, class integral को जोब इसका difference है, वो h कलाएगा, इसको हम आई भी कह सकते हैं, आई भी लिख सकते हो, इसके बाद हमारे पास मैं बता देता हूँ आपको cf, cf अमरे पास f1 से आएगा, previous term from f1, f1 से पिछली term, but in cf, but cf यहरी की class integral में, तो cf में सब cf में मिलेगी, मगर f1 से पिछली term, ठीक है, ओके, तो बचा एक n by 2, n by 2 आपको पता हूँ चाहिए, capital N को बोलते हैं, sigma f1 बटे में 2 आपका देगा, ठीक है, तो इस परकार, जो हमारे पास base है, median का, वो complete हो जाता है, individual series में, x i को पहले ascending motor में लिखू, फिर उसका median का formula, n plus 1 by 2 at term, discrete series में, frequency से cumulative frequency निकालिये, इसके बाद हम पास median का formula, capital N plus 1 by 2 at term, lizen x i front of cf, continuous series में, 2 step होते हैं, पहला median term निकालेगा, n by 2 at term, lizen cf, और दूसरा हमारे पास होता है, median का formula, ठीक है, तो यहाँ तक आप complete करना, यह base, अगले जो वीडियो होगी, उसमें आपके numerical question करवाई जाएंगे, okay, have a nice day.